लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को, दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले मानसून की चाल पड़ी सुस्त, जैकपूर सहित कुछ स्थानों पर हलकी बरसात का अनुमान जैकपूर, राजस्थान हमें पिछले सब्ता आये मानसून के बाद अब राजदानी का हाल पहले जैसा ही है मानसून के दो दिनों तक तो बारिश से मौसम और तापमान में असर देखा गया लेकिन अब वापस दिन के समय गर्मी बनी हुई है राथ में फिर भी तापमान स्थिर बना हुआ है दिन के तापमान में बड़ा उत्री दर्ज हुई है राजदानी जैकपूर में भले ही बारिश नहीं हुई हो लेकिन राजस्थान में पिछले दो दिन से कुछ इलाकों में ही वर्षा हुई है पिछले दो दिनों में जैसल मेर, चूरू, बाड मेर, कोटा, वीकानेर में मेग मेहर बान रहे इसी दोरान राजस्थान है में मौसम को देखते हुए मौसम विभाग के मताबिक अगले 24 घंटों में हलकी बारिश की संभावना है राजदानी जैकूर में भी शाम तकहल की बारिश होने की संभावना बनी हुई है जैकूर में इन दिनों तापमान 38 डिगरी और रात में 27 से 28 डिगरी बना हुआ है पिछले दो दिन से बारिश कम इलाकों में ही हुई है इस दोरान कुछ जिलों में उमस और गर्मी से चलते लोग परिशान रहे वही राजस्थान हमें कई जिलों में तापमान 24 डिगरी से 28 डिगरी तक रहा राजदानी जैकूर में न्यूंतम तापमान 27 डिगरी सीकर में 26 डिगरी अजमेर में 26.5 डिगरी कोट्टा में 26.8 डिग्री, भीलवाडा में 24 डिग्री, बाड मेर में 26.6 डिग्री, जोधपूर में 28.4 डिग्री समेत जैसल मेर में 25.9 डिग्री दर्ज किया गया सपना चोधरी के कारकरम आयोजन पर हाई कोट से आई ऐसी खबर की प्रशन सक्ख हुए खुश मौसम विज्यानिकों के मताबिक इस साल होगी अच्छी बारिश, मौसम विज्यानिकों का प्रदेश में मौसम को लेकर दावा है कि इस साल राजस्थान में अच्छी बारिश हो नुमान है